ये जो जगह आप देख रहे हो ये कोर्ट ने दी हुई है।
babri masjid बनवाने के लिए। बाउंड्री मार्किंग ये लोग ने कर दी है। इसका नाम है ना babri masjid नहीं रखने वाले वो लोग, इसका नाम है ना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद रखेंगे। ये यहाँ पर एक्चुअल मस्जिद बनाई जाएगी। और फिर ये गोल वाली बिल्डिंग आप देख रहे हो, ये रिसर्च सेंटर बनाया जा रहा है, जिसके पीछे ये वाली हाईटेक बिल्डिंग आप देख सकते हो, ये एक है ना हॉस्पिटल बनाई जाएगी। जो उनकी babri masjid की पहले वाली उसके मिलता जुलता डिजाइन बिल्कुल भी नहीं होगा। लेकिन अभी है ना वो प्रोजेक्ट प्लान उनका रिजेक्ट हो गया है।
और इस जगह का नाम masjid ayodhya है। बाबर से, किसी मुग़ल बादशाह से हमारा कोई लेना देना नहीं है।
हाय गाइस, आज के ब्लॉग में हम लोग आए हुए हैं उत्तर प्रदेश के ayodhya में। आप मेरे पीछे देख सकते हो यहाँ पर जो भव्य राम मंदिर बन रहा है। राम मंदिर तो आज के समय में बनकर 90% रेडी हो चुका है और एक महीने बाद है ना इसकी प्राण प्रतिष्ठा की जाने वाली है, विजिटर्स के लिए ओपन किया जाने वाला है। लेकिन यहाँ पर पहले जो babri masjid था, जो कि बाबर ने बनवाया था 1528 में, यहाँ पर पहले राम मंदिर को तोड़कर, तो इतने सालों तक जो विवाद चला था कि मंदिर बनेगा या मस्जिद बनेगा, तो मस्जिद भी आज के टाइम पर बन रहा है, जो कि कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था। जो 2.7 एकड़ की विवादित जमीन थी, तो वो 2.7 एकड़ की जमीन तो है ना वो राम मंदिर बनाने के लिए थी, लेकिन उससे दुगनी जमीन है ना यहाँ पर 5 एकड़ की ayodhya से 20 किलोमीटर दूर धन्नीपुर में दी गई है सुन्नी वक्फ बोर्ड को यहाँ पर babri masjid बनवाने के लिए। तो चलो अभी मैं आपको ले चलता हूँ वही मस्जिद की साइड पर और वहां पर चलकर हम देखते हैं कि मस्जिद का काम पूरा हुआ है, कैसी मस्जिद बन रही है वहां पर। अभी इस वक्त हम पहुंचे हैं ayodhya से करीब 25 किलोमीटर दूर ये धनीपुर नाम के गाँव में, जो कि ये लखनऊ ayodhya हाईवे से है ना करीब 3 किलोमीटर अंदर पड़ता है। आप मेरे पीछे ये देख सकते हो यहाँ पर बोर्ड लगाया गया है, जो कि ये जो 5 एकड़ की जमीन है ना जो सरकार ने यहाँ पर दी है, तो babri masjid के बदले ये जमीन यहाँ दी हुई है babri masjid बनवाने के लिए। लेकिन देखो अभी तक तो यहाँ पर है ना कुछ काम चालू नहीं हुआ है, आने वाले फ्यूचर में बहुत जल्द चालू होने वाला है और यहाँ पर babri masjid के बदले दूसरी मस्जिद बनाई जाएगी। सामने देख सकते हो यहाँ पर एक मजार पहले से बनी हुई है और ये पूरा का पूरा लैंड देख सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो बाउंड्री मार्किंग ये लोग ने कर दी है। तो इतनी पूरी 5 एकड़ की जितनी भी जमीन है ना ये यहाँ पर मुहैया कराई गई है यहाँ पर मस्जिद बनाने के लिए। तो आने वाले टाइम में यहीं पर babri masjid के बदले दूसरी वाली मस्जिद है ना यहाँ पर बनने वाली है। ये तरफ मैं आपको दिखाऊं तो ये एक फोटोग्राफ देखो यहाँ पर लगी हुई है। अगर मैं आपको ये फोटोग्राफ एक्सप्लेन करूँ ना तो आप देख सकते हो ये जो ये देख रहे हो ना ये यहाँ पर एक्चुअल मस्जिद बनाई जाएगी। और फिर ये गोल वाली बिल्डिंग आप देख रहे हो ये यहाँ पर है ना ये रिसर्च सेंटर बनाया जा रहा है, जो कि मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में वो लोग अपनी हिस्ट्री के बारे में लोगों को यहाँ पर एजुकेट करेंगे। और उसके पीछे ये वाली हाईटेक बिल्डिंग आप देख सकते हो, ये एक है ना हॉस्पिटल बनाई जाएगी। फोटो में मैंने आपको दिखाया ये उनका पहले वाला प्रोजेक्ट प्लान था, लेकिन अभी है ना वो प्रोजेक्ट प्लान उनका रिजेक्ट हो गया है। तो अब उसके बदले में है ना वो लोग ने न्यू डिजाइन तैयार किया है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो यहाँ पर एक फोटोग्राफ लगी हुई है जहाँ पर ये मस्जिद का नाम है ना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा जा रहा है। और फ्यूचर है ना मस्जिद का डिजाइन कुछ ऐसा बनाया जाएगा। जो पहले वाला उनका डिजाइन था वो रिजेक्ट हो गया है और ये न्यू डिजाइन इनका पास हो चुका है और आने वाले फ्यूचर टाइम में ये वाला डिजाइन यहाँ पर बनने वाला है। देखो ये इसी यहाँ पर मैदान है, तो यही मैदान में ये वाला डिजाइन बनकर रेडी होगा कुछ टाइम में ही। और उनके ट्रस्ट ने ये भी कहा था कि जो उनकी babri masjid थी पहले वाली, उसके मिलता जुलता डिज़ाइन बिल्कुल भी नहीं होगा, उससे काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन होगा। ये जो अरब कंट्रीज़ में जैसे मस्जिद रहते हैं यहाँ पर, उसके जैसा डिज़ाइन कुछ है, ये कुछ फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है। ये जो इनके ट्रस्ट है ना, वो लोग यहाँ पर इसका नाम है ना babri masjid नहीं रखने वाले, वो लोग इसका नाम है ना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद रखेंगे। और क्योंकि वो लोग मानते हैं कि जो बाबर थे, जिसने babri masjid बनवाई थी, वो उनके आदर्श नहीं है, तो इसके लिए वो लोग नाम भी दूसरा रखने वाले हैं। उनके ट्रस्ट ने एक बात न्यूज़ में भी कही थी, जो कि आप ये वीडियो क्लिप में देख सकते हो।
और इस जगह का नाम masjid ayodhya है। बाबर से, किसी मुग़ल बादशाह से हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम तो मानने वाले हैं सूफियों के, सूफी लोग हैं जिन्होंने समाज के लिए काम किया।
सो गाइस, आपने देखा है यहाँ पर यही कुछ अपडेट था ये मस्जिद के बारे में। लेकिन मस्जिद अभी तक यहाँ पर कंस्ट्रक्शन काम भी चालू नहीं हुआ है। यहाँ के आसपास के लोगों का कहना है कि वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है, यहाँ पर babri masjid के बदले अब दूसरी मस्जिद बनने वाली है। लेकिन ऑफकोर्स वो लोग नाम उसका babri masjid नहीं रखने वाले, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जिद रखने वाले हैं। उसका डिज़ाइन भी है ना babri masjid से मिलता जुलता नहीं होने वाला है, काफ़ी डिफरेंट डिज़ाइन होने वाला है। और पहले वाला उनका प्रोजेक्ट प्लान जो था मैंने आपको दिखाया, वो काफ़ी बड़े एरिया में बनाने वाले थे वो लोग, लेकिन वो रिजेक्ट हो गया है। और फिर अभी जितनी स्पेस उनको मिली हुई है उतने स्पेस में वो लोग अभी बनाने की ट्राई करेंगे, जो मैंने आपको डिजाइन दिखाया अभी के मस्जिद का। थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर जो ये ayodhya सिटी है ना, राम जी थे, ये उनके पूर्वज ने ये बसाई थी। और फिर करीब है ना महाभारत के टाइम तक यहाँ पर सूर्यवंशी राजाओं का राज चला था। जैसे यहाँ पर इंडिया में मुगल एम्पायर का राज आने लगा ना, धीरे धीरे मुगल सारे यहाँ पर इंडिया को कैप्चर करने लगे। जैसे 14th century में मुगल एम्पायर एस्टेब्लिश हुआ ना, फिर उसके बाद जाकर है ना धीरे धीरे ये मंदिर को तोड़ने का काम शुरू हुआ। करीब है ना 1527 में जब बाबर का राज चला था, तभी बाबर ने ये मंदिर तोड़वाने का आदेश दिया था। उसने यहाँ पर मस्जिद बनाने का भी आदेश दिया था। उसने उस मस्जिद का नाम babri masjid रखा था, जो कि 1528 में मस्जिद यहाँ पर बनाई गई थी राम मंदिर को तोड़कर। 1528 से लेकर 1992 तक मस्जिद यहाँ पर रही। और फिर देखो आज तो आप देखा ही कि यहाँ पर वापस से अब मंदिर बन चुका है। आप ये फोटो में देख सकते हो जो मस्जिद की ये 3 डोम थी ना, कहा जाता है कि हिस्ट्री और एविडेंस के मुताबिक है ना, उसी के नीचे राम जी का भी जन्म हुआ था। फिर 1992 का वक्त आया जब काफी सारे हिंदू ऑर्गेनाइजेशन के लोग यहाँ पर ayodhya में इकट्ठा हुए थे और करीब सुबह के 11:50 पर वो लोग मस्जिद के ऊपर चढ़े। शाम के है ना 4:30 तक वो लोग ने पूरा डोम गिरा दिया था मस्जिद। फिर उसके बाद तो काफी सारे हिंदू मुस्लिम के कॉन्फ्लिक्ट्स हुए थे, कई लोगों की जानें भी गई थी इस दंगे। और फिर इतने सालों तक है ना सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला नहीं सुना पा रहा था। फिर 2019 में जाकर सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया राम मंदिर के हित में। यहाँ पर जो आप ये पूरा मंदिर बनता हुआ देख रहे हो ना, विवादित जमीन है ना, ये पूरी की पूरी नहीं थी। यहाँ पर सिर्फ 2.7 एकड़ की जमीन विवादित थी, जो कि यहाँ पर के ऊपर पहले मस्जिद बना हुआ था, जो कि मंदिर को तोड़कर ही वहां पर बनाया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा कि 2.7 एकड़ की जो विवादित जमीन है वहां पर हिस्ट्री और एविडेंस को सामने रखते हुए 2.7 एकड़ की जमीन वो लोग ने राम मंदिर ट्रस्ट को दे दी और उससे दुगनी जमीन 5 एकड़ की जमीन सुन्नी वक्फ बोर्ड को दी, जो कि मस्जिद बनवाने के लिए। ayodhya से करीब 20 kilometre दूर धन्नीपुर नाम की जगह में दी है। I hope आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। तो बस अभी हम है ना ये वाला व्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। So guys thank you very much for watching this video. If you enjoyed this video do hit the like button and don't forget to subscribe to my channel and also click the bell icon. So guys stay safe, spread love and happiness, do whatever you want to do but don't do the wrong thing. See you in the next video very soon. Till that time, goodbye.